Welcome to video Guru. नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका वीडियो गुरु में। और आज आपके सामने फिर से बात करेंगे साइंस में। याद होगा पिछला लेक्चर में हम लोगों ने साइंस में देखा था यूनिट एंड मेजरमेंट, यानी साइंस की बात करें तो फिजिक्स की चर्चा की थी। यानी पिछले लेक्चर में हम लोगों ने फिजिक्स की शुरुआत की थी और फिजिक्स में देखा था पहला chapter units and measurement. That means जितने सारे सिस्टम हैं, चाहे हम सीजीएस सिस्टम की बात करें या एमकेएस की बात करें या एफपीएस की बात करें, और ऐसा यूनिट देखा जो काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर या काफी मायने रखता है उस चैप्टर से आने वाले समय में क्वेश्चन के बारे में। तो अब बात करें न्यूटन्स लॉ की। न्यूटन्स लॉ यानी हम लोग एट नाइन यानी कहें स्कूलिंग लाइफ से ही न्यूटन्स के बारे में देखते हैं, पढ़ते हैं, बट पता है कॉन्सेप्ट क्लियर रहता है, सब कुछ जानते हैं, लेकिन एग्जाम हॉल में प्रेशर इतना रहता है, टाइम इतना कम रहता है कि हम जाना हुआ क्वेश्चन गलती करके चले आते हैं। तरीका यही है कि बारंबार हमें क्या करना होगा, रिवीजन करना होगा। और कई बार केवल और केवल ये नहीं पूछा जाता है कि न्यूटन के फर्स्ट लॉ क्या है, सेकंड लॉ क्या है, थर्ड लॉ, कभी कभार पूछ भी दे, लेकिन बेसिकली रहता क्या है तो न्यूटन के फर्स्ट लॉ, न्यूटन के सेकेंड लॉ, दोनों के एग्जाम्पल से ही क्वेश्चन रहते हैं। क्योंकि न्यूटन के फर्स्ट लॉ से निकल कर आता क्या है, इनर्शिया। न्यूटन के सेकेंड लॉ से निकल कर आता क्या है, एफ बराबर एम ए, यानी फोर्स का डेफिनेशन। इनर्शिया की बात करें तो दो प्रकार के इनर्शिया होंगे, यानी इनर्शिया यानी कई लोगों को लगेगा सर जड़त्व, जड़त्व। तो इन सब की चर्चा आज करने वाले हैं इस चैप्टर में, जिसे हम न्यूटन्स लॉ कहते हैं। चलिए तो अब देखते हैं सबसे पहले न्यूटन्स ने किस पुस्तक को लिखा। एक क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि न्यूटन्स के गति के नियम या लॉज ऑफ मोशन की चर्चा सबसे पहले किस पुस्तक में की गई थी। जैसा कि आप देख रहे होंगे Newton's the father of physics, जितने सारे सब्जेक्ट हैं सर सबके कोई ना कोई जनक हैं, सबके कोई ना कोई जनक हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हिस्ट्री की बात करें तो हेरोडोटस, हिस्ट्री की बात कर लें तो हेरोडोटस। अगर हम बायो की बात करें, बायो में दो है, जूलॉजी और बोटनी, तो जूलॉजी के अरस्तु, बोटनी थियोफ्रेस्टस, यानी जितने सारे सब्जेक्ट हैं कोई ना कोई उनके जनक या फादर रहे हैं। तो वैसे ही अगर हम फिजिक्स की बात कर लें तो Newton the father of physics, Newton भौतिकी के पिता हैं, जिन्होंने सोलह सौ सत्तासी ईस्वी में 1687 में अपनी पुस्तक फिलोसफी नेचुरल्स या नेचुरलिस प्रिंसिपिया मैथमेटिका में लॉज ऑफ मोशन, गति के नियमों का वर्णन किया है। तो कभी कभार पूरा बुक का नाम ना देके क्या रहेगा, प्रिंसिपिया मैथमेटिका किसके द्वारा लिखी गई, प्रिंसिपिया मैथमेटिका किसके द्वारा लिखा गया, तो न्यूटन के द्वारा, सर आइजैक न्यूटन के द्वारा। कब लिखा गया, 1687 में लिखा गया। इन्होंने ही रिलेटिविटी थ्योरी, सापेक्षिकता का सिद्धांत की चर्चा भी की है। याद रहेगा, पुस्तक का नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट, नाम फिलोसफी नेचुरल्स प्रिंसिपिया मैथमेटिका में गति के नियमों की चर्चा की गई है, जो न्यूटन के तीन गति के नियम निकल कर आते हैं। यहां तक तो बातें समझ में आनी चाहिए। अब थोड़ी सी न्यूटन को देखते हैं भाई, अब फादर ऑफ फिजिक्स हैं तो थोड़ी सी न्यूटन के बारे में जरा जान लें, कब जन्म हुआ, कब इनकी मृत्यु हुई, है ना। देखिए अगर हम न्यूटन की बात करें, Sir Isaac Newton was one of the greatest scientist and mathematician. Sir Isaac Newton महान वैज्ञानिकों और गणितज्ञों में से एक थे जिनका जन्म 25 दिसंबर 1643 को इंग्लैंड में हुआ है। यानी अब यह बात तय हो गया कि ये ब्रिटानी वैज्ञानिक थे। कहां के साइंटिस्ट थे? यूके यानी इंग्लैंड के साइंटिस्ट थे, जिनका जन्म 25 दिसंबर 1643 को हुआ है। ठीक है, एक चीज मैं मजेदार चीज बताऊंगा, देखना इस, इस स्लाइड में। Newton was born the same year that Galileo died. अब देखिए क्या विडंबना है कि न्यूटन का जन्म उसी वर्ष में हुआ जब गैलीलियो का निधन हुआ, 1642 ईस्वी में। 1642 ईस्वी में। तो सर इससे क्या निकल कर आता है पता है? न्यूटन गैलीलियो को कहते हैं the father of modern physics, father of modern physics. Galileo को कहते कौन है? न्यूटन। अब सवाल उठता है सर ऐसा क्यों कहते हैं, रीजन क्या है, क्यों आखिर न्यूटन साहब गैलीलियो को मॉडर्न फिजिक्स का फादर कहते हैं? इसलिए सबसे पहले जड़त्व, सबसे पहले जड़त्व का उदाहरण गैलीलियो साहब ने दिया। सबसे पहले अगर हम बात करें सापेक्षिकता का सिद्धांत, सापेक्षिकता का सिद्धांत का सिद्धांत यानी रिलेटिविटी थ्योरी की चर्चा गैलीलियो साहब ने दिया। गैलीलियो का एक मजेदार किस्सा क्या पता है? सबसे पहले प्रकाश की गति को मापने का काम किया गैलीलियो ने। कैसे? इन्होंने क्या किया, एक पहाड़ पे ये चढ़ गए एक लालटेन को लेकर, और एक दूसरी जो कुछ दूरी पर एक दूसरी पहाड़ थी, यहां पे उनके कोई सहायक चढ़ गए और दोनों के जो डिस्टेंस हैं गैलीलियो साहब को पता था। अब साथ में एक लालटेन लेकर चढ़े और जैसे ही उन्होंने कह दिया अपने असिस्टेंट को कि भैया जैसे ही तुम्हें लालटेन दिख-, दिखाई पड़े, लाइट दिखाई पड़े, तुम भी अपने जो लालटेन लेकर गए हो उसमें लगा था कपाट, कपाट यानी कवर कहें, वैसे ही कप-, कवर हटा देना। यानी गैलीलियो साहब ने प्रकाश की गति को मापने का प्रयास किया कि आखिर कितने गति में, कितने गति में या कितने टाइम में यहां से यहां प्रकाश दिखाई पड़ता है। यानी ये सब सोचो कि जब ये मरते हैं गैलीलियो तब इनका जन्म होता है न्यूटन। इन सब के थ्योरी को पढ़ने के बाद, इन सब थ्योरी को पढ़ने के बाद गैलीलियो को मॉडर्न फिजिक्स या फादर ऑफ मॉडर्न फिजिक्स कहा गया न्यूटन के द्वारा। फिर न्यूटन ने जो देना था दिया दुनिया को, विश्व को, और 1727 ईस्वी में न्यूटन साहब की मृत्यु हो जाती है। तो यहां था बेसिक कुछ मतलब इंफॉर्मेशन कहें कि थोड़ा सा विज्ञान है तो कौतूहल बनता है कि सर क्या हुआ था, नहीं हुआ था। अब यहां से आगे देखेंगे न्यूटन्स लॉ, न्यूटन्स ने कौन-कौन से लॉ दिए हैं, कौन-कौन सी विधि बताई है। अब देखिए, जैसा कि कहा वी नो दैट न्यूटन्स ने तीन नियम दिए हैं, न्यूटन का तीन नियम है। तो पहले नियम की बात चर्चा करें, न्यूटन्स फर्स्ट लॉ, न्यूटन का प्रथम नियम, an object at rest stays at rest while an object in motion stays in motion with the same speed and in the same direction unless acted upon by an unbalanced force. अब क्या कहा, कोई भी वस्तु अगर विरामावस्था में है तो वह विरामावस्था में ही रहना पसंद करेगी। पसंद करेगी इन द सेंस, अगर एक बॉल है, ये स्थिर है तो ये स्थिर ही रहेगा जब तक कोई बाह्य बल इस पर कार्य ना करे, यानी धक्का ना दे। यहां तक तो समझ में आई। अगर कोई वस्तु एकदम स्टेबल है, विरामावस्था में है, स्थिर है, जिसको हम लोग विश्राम कह दें, सावधान विश्राम करते हैं ना, तो विरामावस्था में वो तब तक उसी स्थ-, अवस्था में, स्थिति में रहेंगी जब तक कोई बाह्य बल कार्य ना करे। जबकि अगर कोई एक समान गतिशील अवस्था में है, अगर यही बॉल को धक्का देने के बाद गतिशील अवस्था में है, ये तब तक गतिशील अवस्था में रहेंगी जब तक कोई बाह्य फोर्स इसको रोके ना।
बाय फोर्स पर ब्रेक ना लगा दे। अरे बात समझ में, यानी अगर स्थिर है तो वो स्थिर ही रहेगा, अगर गति है तो वो गति ही रहेगा, तब तक गति रहेगा जब तक कोई से ब्रेक ना लगा दे, यानी उसे रोक ना दे। तो न्यूटन के प्रथम नियम की बात करें तो इससे हमें क्या पता चलता है? इससे हमें इनर्शिया पता चलता है, जड़त्व पता चलता है, जो दो प्रकार की होंगी, एक विराम और एक गति। क्लियर यहां तक आ रही बातें समझ में? न्यूटन का प्रथम नियम कैसे, एकदम समझिए कि जो स्थिर है वो स्थिर रहेगा, जो गति में है वो गति में रहेगा, जब तक कोई फोर्स दोनों पर कार्य नहीं करेगा। अब प्रैक्टिकल भी किए होंगे कई बार, हम बॉल लुढ़काते हैं तो बॉल लुढ़काते हैं वो तब तक लुढ़कता है जब तक उस पर कोई ब्रेक नहीं लग जाता है। ठीक है, देखिए अब क्या कहा, एक क्वेश्चन आता है कि जड़त्व के नियम या लॉ ऑफ इनर्शिया किसे कहते हैं, या न्यूटन के किस नियम से जड़त्व का नियम निकल कर आता है, या न्यूटन के किस नियम को जड़त्व का नियम भी कहते हैं। तो the first law is also called the law of inertia, Newton के प्रथम नियम को जड़त्व का नियम कहते हैं। अब क्या कहा, देखिएगा इस फिगर के जरिए दो चीज है, स्थिर है तो स्थिर है, यानी दो प्रकार के हैं, विरामावस्था और गति, यानी inertia is of two types, rest और एंड मोशन। ये रेस्ट में है, ये तब तक रेस्ट है जब तक कोई फोर्स कार्य नहीं कर रहा, यानी जब तक हम गाड़ी को नहीं चला रहे हैं। अरे बात समझ में, यानी ये रेस्ट वाली स्थिति में है पहला पिक। दूसरे पिक की बात करेंगे, मोशन वाले में है, ये तब तक मोशन में है, तब तक चल रही है जब तक कोई फोर्स आकर कार्य नहीं किया, यानी उधर से टक्कर नहीं मार दिया। यानी न्यूटन के प्रथम नियम से हमें इनर्शिया की जानकारी मिली। इनर्शिया दो प्रकार से होंगे, रेस्ट एंड मोशन, विरामावस्था और गति। अब इसका एग्जाम्पल, जो एग्जाम में क्वेश्चन क्या आएगा, इसका एग्जाम्पल से क्वेश्चन रहेगा कि इनर्शिया का कौन सा एग्जाम्पल है, कौन सा नहीं है, कौन सा रेस्ट का है, कौन सा मोशन का है। ठीक है, देखिए आगे एग्जाम्पल की बात करें तो जड़त्व या न्यूटन के प्रथम नियम के कुछ उदाहरण एग्जाम में आपके बेसिकली अब तक जो देखा गया है इसी पे फोकस रहता है, इसी से क्वेश्चन आता है। सम एग्जाम्पल्स ऑफ इनर्शिया और न्यूटन्स फर्स्ट लॉ, जड़त्व या न्यूटन के प्रथम नियम के कुछ उदाहरण। पहला, when a car और train start suddenly the passenger bends backward. कहा क्या, अचानक चलती है, यानी वो चल नहीं रही है, तब इनर्शिया में कौन सी स्थिति में थी ये, रेस्ट में, विरामावस्था में। लेकिन जैसे ही चल पड़ा यात्री पीछे की ओर झुकते हैं, ना कि आगे की ओर। आगे की ओर कब झुकेंगे? जब मोशन में होगा और जब अचानक से ब्रेक लगेगा। ये तो प्रैक्टिकल है, हम लोग रोज सफर करते हैं, आप देखे होंगे हम बैठे हुए हैं, जैसे ही ड्राइवर आया गाड़ी को ड्राइव किया और जैसे ही झटका लिया हम कहां जाते हैं? पीछे की ओर। जैसे ही ब्रेक लगाया हम कहां जाते हैं? आगे की ओर। कभी-कभी ऐसा स्थिति होता है कि सामने अगर कोई ना कोई हो तो बस सर टकरा जाए या फिर हम शीशा तोड़ के बाहर निकल जाए, जो आप देखे हो इस वाले फिगर में, इस वाले फिगर में। आ रही बातें समझ में? यानी अचानक से ब्रेक लगा, चलती ब्रेक, क्वेश्चन क्या आएगा? चलती गाड़ी में अगर ब्रेक लगेगी तो बैठा पैसेंजर आगे की ओर झुकेगा या पीछे की ओर झुकेगा? भैया शीशा तोड़कर बाहर आ जाएगा। ठीक है, तो यानी ये क्लियर है कि न्यूटन या जड़त्व के प्रथम नियम के उदाहरण के तहत देखेंगे कि जब कार या ट्रेन अचानक चलेगी तो यात्री पीछे की ओर झुक जाते हैं, ब्रेक लगेगी तो आगे की ओर झुकेंगे, है ना। देखिए उसका भी एग्जांपल दे दें ताकि आपको समझने में आसानी हो। कभी-कभी सेटर क्या करता है, कभी साइकिल का उदाहरण देगा, कभी घोड़ा का उदाहरण देगा, कभी कार का उदाहरण देगा, कभी रेलगाड़ी का उदाहरण देगा। इसलिए सारा कुछ इंक्लूड कर दिया आपके इस लेक्चर में। साइकिल हो, हॉर्स हो, राइडर हो, कार हो, ट्रेन हो, राइडर के साथ वही स्थिति होगी। यानी क्या कहा कि when a running bicycle, horse rider, car और train stop suddenly, the rider passenger bends forward. जब एक चलती साइकिल, घोड़ा, कार या रेलगाड़ी अचानक रुकती है तो उस पर बैठा यात्री आगे की ओर झुक जाते हैं। आप देख रहे होंगे बेचारा एक गुनगुनाते हुए निकला गधर की तरह, और जैसे गुनगुनाते हुए निकला, मस्ती में था, जैसे ही सामने दीवारें दिखी अचानक से ब्रेक लगाया, ये कहां बाउंड्री पार कर गया। यानी अगर पाकिस्तान का होगा तो एलओसी क्रॉस करके इंडिया में पहुंच गया। आ रही बातें समझ में? यानी जब एक चलती साइकिल, घोड़ा, कार या रेलगाड़ी अचानक रुकेगी तो उस पर बैठा सवार यात्री हमेशा आगे की ओर झुकेंगे। जब शुरुआत में चलेंगी तब हम पीछे की ओर झुकेंगे। इज दैट क्लियर हो गया? चलिए अब कुछ और एग्जाम्पल देख लें। क्या कहा एग्जाम्पल, क्या कहा कि जो भी न्यूटन के प्रथम नियम में जो भी ऑब्जेक्ट है वो अगर स्थिर में है तो स्थिर में ही रहना चाहेगा जब तक कोई बाह्य बल कार्य ना करे। अब ब्लैंकेट या कंबल है, उसमें जो गंदगी है वो तो स्थिर ही रहेगा ना जब तक कोई बाह्य बल ना कार्य करे, यानी छड़ी से पीटेंगे तो वो झड़ता है। आप देखे होंगे कि जितने भी तोशक हैं, जितने भी दरी वगैरह हैं जो फंक्शन वगैरह में यूज होते हैं, उसे वॉश नहीं किया जाता, धोया नहीं जाता है। तो क्या किया जाता है, उसे छड़ी से पीटा जाता है। यानी when a blanket coat is beaten by stick the dust particles are removed. जब एक कंबल कोट को एक छड़ी से पीटा जाता है तो धूलकण हट जाते हैं। क्लियर हो गया यहां तक? क्योंकि बस फोकस क्या करना है आपको, केवल और केवल एग्जाम्पल पर फोकस करना है। कैसे, क्यों हटेगा? जितने भी डस्ट पार्टिकल थे रेस्ट में थे, जैसे ही छड़ी से पीटा वो धूलकण हटकर हटना शुरू हो जाता है। अब आगे देखिए, न्यूटन के पहले नियम से हमें बल की परिभाषा प्राप्त होती है। फोर्स लगता है तभी तो काम होता है। यानी अब क्वेश्चन क्या आएगा कि न्यूटन के किस नियम से बल की परिभाषा प्राप्त होती है। Newton first law give the definition of force whose SI unit is newton, जिसका एसआई मात्रक खुद क्या होगा, न्यूटन होगा। यानी बल का एसआई मात्रक क्या है, न्यूटन है। अब देखिए न्यूटन का सेकेंड लॉ क्या कहा, the rate of change in momentum of a body is directly proportional to the applied force on the body and takes place in the direction of the force. एक पिंड के संवेग में, पिंड यानी अपने आप को मान ले कोई भी हो, एक पिंड के संवेग में परिवर्तन की दर सीधे पिंड पर लागू बल के अनुपातिक होगा और बल की दिशा में होगा। बल की दिशा में यानी जिस दिशा में बल लगेगा उसी दिशा में यह कार्य करेगा। अगर धक्का देगा तो भैया उसी दिशा में तो जाएगा, उल्टा तो लगाएगा नहीं। यानी एक पिंड के संवेग में परिवर्तन की दर सीधे पिंड पर लागू बल के अनुपातिक होता है और बल की दिशा में होता है। इसलिए हमारा निकल जाता है क्या, F बराबर एम ए, व्यंजक प्राप्त होता है ना। देखिए यानी कहें अगर कोई फोर्स F फोर्स अप्लाइड है यानी लगा हुआ बल, A क्या है, उत्पन्न त्वरण एक्सेलरेशन, और M है पिंड का द्रव्यमान यानी उसका मास, तब जाकर प्राप्त क्या होगा, F is equal to M A. यानी लगा हुआ फोर्स M क्या हो गया, मास किसी भी ऑब्जेक्ट का। फोर्स कैसे निकालेंगे, लगा हुआ मास यानी उस पर जो भार है और जो किस गति से किस त्वरण से कार्य किया, दोनों का मल्टीपल यानी व्यंजक निकल कर आएगा बल का, फोर्स का। तो कह सकते हैं कि Newton second law gives the magnitude of the force. Newton के दूसरे नियम से बल के परिमाण की जानकारी मिलती है। क्वेश्चन क्या रहेगा, न्यूटन के पहले नियम से बल की परिभाषा मिलती है, न्यूटन के दूसरे नियम से बल के परिमाण की जानकारी निकल कर आती है। ठीक है, अब आ जाते हैं हम लोग थर्ड लॉ। देखिएगा थर्ड लॉ यानी एक्शन रिएक्शन ही काम करें हम।
To every action there is an equal and opposite direction, या रिएक्शन कहें, जिस गति से हम काम करेंगे, जैसे हम दीवार में टक्कर मारेंगे, जितना तेजी से टक्कर मारेंगे उतना ही तेजी से हम पीछे आएँगे। अब देखिए, एक्शन एयर रशेस डाउन, यानी एक बैलून को अगर हम फुलाते हैं, फुलाने के बाद अगर हम उसे छोड़ें तो जितना तेजी से वो निकलेगा बुलबुला उसका या गैस कहें, उतना वो क्या होगा, उठेगा। यानी प्रत्येक क्रिया के लिए एक समान और विपरीत प्रतिक्रिया होगी, उसे हम न्यूटन का तीसरा नियम कहेंगे। अब बेसिकली जो इस नियम में क्वेश्चन क्या रहेगा, एग्जाम्पल रहेंगे, एग्जाम्पल रहेंगे, जैसे रिक्वायल ऑफ गन, अगर हम बंदूक चलाएँगे तो बंदूक जित से जितने तेजी से गोली निकलेंगी उतने ही तेजी से हमारा कंधा झटकेगा पीछे। वही कहा कि there is an equal and opposite reaction, जितना तेजी से हम गोली छोड़े उतना ही तेजी से हमारा कंधा आगे की ओर झटका क्या नहीं ना, पीछे की ओर झटकेगा। तो बेसिकली क्या कहा, हम फोकस्ड रहे एग्जाम्पल पे। देखिए पहला एग्जाम्पल, जैसा मैंने एग्जाम्पल दिया the recoil of the gun, बंदूक का पीछे हटना। क्वेश्चन क्या रहेंगे, the recoil of the gun, बंदूक का पीछे हटना is the example of, the recoil of the gun is the example of, बंदूक का पीछे हटना का उदाहरण है न्यूटन का प्रथम नियम, न्यूटन का दूसरा नियम, न्यूटन का तीसरा नियम। कभी-कभी ना देके जड़त्व का नियम देगा तो गड़बड़ मत करना, क्योंकि जड़त्व के नियम को ही हम लोग न्यूटन का पहला नियम कहते हैं, ना कि तीसरा नियम। अब देखिए, बिफोर शूटिंग एट रेस्ट, यानी जब हम गोली नहीं छोड़े हैं तब ये रेस्ट की स्थिति में है। अरे बात समझ में, अब जैसे ही गोली छोड़े, देखिए झटक के कहां आ गया, पीछे आ गया, आ गया ना झटक के पीछे। तो वही कहा कि जितने तेजी से गोली छोड़ेंगे उतना ही तेजी से कंधा झटक गया, बंदूक पीछे आएगा, यानी कंधा झटकेगा तभी तो बंदूक पीछे आएगा। ये पहला एग्जाम्पल। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, रॉकेट की गति, the motion of rocket. Question क्या आएगा कि रॉकेट की गति, जैसे हम रॉकेट को छोड़ते हैं वो किस गति के आधार पर कार्य करता है, न्यूटन का तीसरा नियम। यानी जैसे ही छोड़ें गैस, देख रहे हो फोर्स ऑन गैस एक्शन, जितने तेजी से ये निकला ऊपर उतने ही तेजी से गैस एक्शन में काम किया। अरे बात समझ में, या ऐसे समझ लें, जिस तेजी से गैस काम किया उतने ही तेजी से रिएक्शन से ये ऊपर बढ़ा।
तो कह सकते हैं कि रॉकेट की गति, the motion of rocket is the example of Newton's third law, यानी रॉकेट की गति न्यूटन का तीसरा नियम का एक सुंदर उदाहरण कह सकते हैं। और कुछ एग्जाम्पल देखिए, स्विमिंग, जितना हम हाथ मारते हैं उतना हमें पैर मारना पड़ता है तब आगे बढ़ते हैं। तो तैरना भी किसका उदाहरण है? न्यूटन का तीसरा नियम का उदाहरण है। यानी एक्शन फोर्स रिएक्शन फोर्स, जैसे हम पैर मारेंगे वैसे ही हाथ मारना पड़ेगा तभी सर हम आगे बढ़ेंगे। क्लियर है? तो बस केवल फोकस करना है, सब प्रैक्टिकल है सर, बी प्रैक्टिकल सोचना पड़ेगा, बी प्रैक्टिकल तभी क्वेश्चन हमारे बनेंगे। और एग्जांपल देख लें, याद करिए कभी-कभी जब हम कुएँ से पानी निकालते हैं, पानी निकालते हैं तो जैसे ही रस्सी टूटता है, अगर हमारी किस्मत खराब है और न्यूटन का नियम काम नहीं किया तो कुएँ में गिरेंगे। लेकिन न्यूटन के अनुसार, जैसा कि न्यूटन कहता है, जैसा होता भी है, जैसे ही रस्सी टूटा बाल्टी कुएँ में गिरेगी और हम पीछे की ओर गिरेंगे। कहां गिरेंगे? पीछे की ओर गिरेंगे। यानी जितना तेजी से बाल्टी नीचे गिरा, वही कहा एक्शन और रिएक्शन वाली काम हो गई ना, तो हम पीछे आ जाएँगे। यानी drawing water from the well if the string breaks up then man drawing water falls back and bucket falls in the well. कुआँ से पानी निकालते वक्त अगर रस्सी टूटेगी तो पानी निकाल रहा व्यक्ति पीछे की ओर गिरेगा और बाल्टी कुआँ में गिर जाती है। ये किसके एग्जाम्पल होंगे? तो न्यूटन के तीसरे नियम के उदाहरण होंगे। तो याद होगा हमने पहला नियम भी बताया, पहले नियम के उदाहरण बताया, दूसरा नियम से बताया, दूसरा नियम का क्या, पहले नियम से बल की परिभाषा, दूसरे नियम से बल का व्यंजक एफ बराबर एम ए, और तीसरे नियम से एक्शन रिएक्शन का काम हुआ। और हम देखते हैं कि जैसा ही एक्शन होता है उसके अपोजिट रिएक्शन होगा। अब सर ये आप एग्जाम हॉल में जब जाओगे आप खुद सोचोगे, कॉन्सेप्ट अगर क्लियर रहेगा तो क्या कहता है क्वेश्चन, हम आसानी से इसे सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, देखिए तो ये था न्यूटन्स लॉ। आई थिंक इस चैप्टर का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा और क्लियर हो गया होगा। जब नेक्स्ट चैप्टर में मिलेंगे फिजिक्स वाले में, तब देखेंगे, बात करेंगे ग्रेविटेशनल की, क्या होता है ग्रेविटेशनल, न्यूटन ग्रेविटेशनल की बात करेंगे। तो यकीनन इस चैप्टर से आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे जो आपके एग्जाम हॉल में काफी मददगार करेंगे। तो मिलेंगे फिर से नए लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।